अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है आप सबकी? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही मज़े की रेसिपीज़। तो इस वीडियो में आपको दो मीठी चीज़ की रेसिपी मिलेगी जो कि बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनती है और रिफ़्रेशिंग से होती है, क्योंकि मैं ड्रिंक भी बनाऊंगी और साथ ही मैं बनाऊंगी chocolate muffins. अच्छा, तो सबसे पहले मैं बनाऊंगी मफ़िन्स जो कि बहुत ही मज़े की बनती है और आपने देखा कितनी ज़्यादा वो सॉफ्ट बनी है। रेसिपी बहुत ही सिंपल है और बहुत ही ईजी है अगर आपने इसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो की तो। आ, तो यहाँ पे मैंने लिए है एक कप मैदा और इसे मैं वेइंग स्केल में मेजर कर लूँगी। तो एक कप फ्लावर जो कि होते हैं 125 ग्राम्स और इसे आपने फुल करके नहीं लेनी होती है, यानी कम्प्लीटली आपने इसे लेवल करके नहीं लेना होता है। और ग्राम्स और कप्स दोनों में आपसे मैं मेजरमेंट शेयर करूँगी ताकि वो आपके लिए ईजी हो। तो मैंने यहाँ पे इसे मेजर कर लिया है फ्लावर को और एक मैंने यहाँ पे सिर्फ रखा है और इसे हमने गुजार देनी है, इसे अच्छी तरह से सिफ्ट कर ले इसे। और सिफ्ट करना एक मेन स्टेप होती है बेकिंग में, इससे कि अगर आप केक बना रहे हैं तो वो बिल्कुल लाइट होती है और अगर आपके मैदे में लम्स है तो वो भी रिमूव हो जाती है सिफ्ट करने से। इसलिए ये ज़रूरी चीज़ है कि आप इसे ज़रूर से छान लिया करें। और अगर आप डो बना रहे हैं तो वो भी बहुत ही अच्छी बनती है। और यहाँ पे मेरी पाउडर शुगर जो थी वो ख़त्म हो गई थी, तो इसलिए मैंने जल्दी से इसे बना लिया था। सिंपली आपने चीनी को ग्राइंड कर लेना है। तो एक कप चीनी मैंने ली थी और इस तरह से आपने इसे सिफ्ट से गुजार देना है। देखिए इस तरह से। तो इसमें बहुत सारे जो है वो पार्टिकल्स रह जाते हैं शुगर के, जो ग्राइंड नहीं होते हैं, तो इसलिए आपने इसे सिफ्ट करनी ज़रूरी है। इसे मैं रिमूव कर दूँगी और ये हमारी पाउडर शुगर रेडी हो गई है। इस तरह से आपने डबल क्वांटिटी या जितनी भी आपने बना के रखनी है वो बना ले पहले ही, ताकि वो आप जब भी बेकिंग करें वो आपके लिए ईजी हो जाए। तो मैं फ़िलहाल के लिए इतनी ही बनाई थी, मैं बाद में इसे और बना लूँगी। तो सिंपली आप इसे एयर टाइट बॉक्स में डाल दें और फिर रख दें। और जब भी आपको बेकिंग करना हो जिसमें पाउडर शुगर यूज़ हो रही हो तो आप आसानी के साथ इसे निकालें और बना लें। इसे भी मैं मेजर कर लूँगी। और शुगर भी हमें चाहिए 200 ग्राम्स जो कि होते हैं एक कप। तो एक कप चीनी, एक कप फ्लावर, तो इस तरह से होंगे। अच्छा, साथ ही मैंने इसमें डाल दिया था one third sorry one fourth cup मैंने इसमें कोको पाउडर ही डाली है। वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डाल दी है मैंने। और साथ ही में मैं डालूँगी एक पिंच बेकिंग सोडा। इससे ज़्यादा आपने नहीं डालना है क्योंकि एक पिंच ही काफ़ी होते हैं। और इसमें हमने बेकिंग पाउडर भी शामिल की है, इसलिए हमने ज़्यादा नहीं डालना है। और अच्छी तरह से इन सारी चीज़ों को आपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से आपने मिक्स कर देनी है और इस तरह से आप सिफ्ट कर दीजिए। और कोको पाउडर में भी देखिए इस तरह से लम्स होते हैं, तो स्पून से आप अच्छी तरह से प्रेस करें तो वो रिमूव हो जाएंगी। इसमें अब हम डाल देंगे चीनी और चीनी डाल के भी अच्छी तरह से आप इसे सिफ्ट कर लें। और बेकिंग बहुत ही सिंपल है, अगर आपने रेसिपी को एज इट इज़ फॉलो की तो वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। चीज़ें यहाँ पे रूम टेम्परेचर में हो इस बात का ध्यान रखना है। मेजरमेंट सही होनी चाहिए, अगर वो ग्राम्स में है कप्स में है तो वो बिल्कुल सही होनी चाहिए।
तो इसे मैंने जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स थी वो अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया है, देखिए। और अब इसमें मैं शामिल करूँगी अंडे। तो एग्स मैंने यहाँ पे डाले हैं दो अदद और यहाँ पे एग्स जो है वो रूम टेम्परेचर में है और जो सारी चीज़ें वो मैं रूम टेम्परेचर वाली यूज़ कर रही हूँ और चाहे वो मिल्क हो, अंडे हो। और अगर आप स्ट्रेट अवे फ्रिज से ये अंडे और मिल्क निकाल के यूज़ कर रहे हैं अपनी बेकिंग रेसिपीज़ में तो फिर वो ज़ाहिर सी बात है कि एग्स जो है वो ज़्यादा टाइम लेते हैं मिक्स होने में बैटर के साथ। अगर चीज़ें ठंडी हो तो फिर वो बेक होने में भी ज़्यादा टाइम लगती है। तो इसलिए कि it's important कि आप जो है वो चीज़ें पहले बाहर ले आए, मतलब रूम टेम्परेचर में ले आए फ्रिज से, उसके बाद आप बेकिंग में यूज़ किया करें। और साथ ही मैंने इसमें हाफ़ कप ऑयल डाले थे, तो कोई भी न्यूट्रल ऑयल आप डाल दें। और साथ ही मैंने वनीला एसेंस डाले थे और आपको मेरी वनीला एसेंस थोड़ी ज़्यादा लिक्विडी दिख रही होंगी क्योंकि वो है एक्चुअली, I don't know ऐसे क्यों है, शायद वो मैंने लोकल शॉप से ख़रीदे थे इस वजह से। बट इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मैं किसी अच्छे शॉप से लूँगी या फिर मैं उसे ऑनलाइन परचेज़ करूँगी। और वो मैंने डाले थे तकरीबन टू टीस्पून क्योंकि वो लिक्विड ही थी, आपने वन टीस्पून डालनी है। और फिर इसमें मैंने डाले थे मिल्क और सारी चीज़ें डाल के आपने अच्छी तरह से इसे विस्क करनी है। तो कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से होगी आपकी बैटर की। नेक्स्ट हमने इसमें डालना है पानी। मैंने यहाँ पे हाफ़ कप पानी लिया है और पानी जो है वो बिल्कुल बॉइलिंग हॉट होनी चाहिए। इसमें हम डाल देंगे वन टीस्पून इंस्टेंट कॉफ़ी की और इसे डालने के बाद हम अच्छी तरह से कॉफ़ी को डिज़ोल्व कर लेंगे। और कॉफ़ी जो है वो चॉकलेट की फ्लेवर को इन्हेंस करती है, चाहे वो आप केक बना रहे हो या फिर कप केक्स हो, तो कॉफ़ी ज़रूर से डाल दें वन टीस्पून, बहुत ही अच्छी फ्लेवर आती है। तो मैंने अच्छी तरह से इसे मिक्स किया है, यानी कॉफ़ी जो है वो डिज़ोल्व हो गई है। तो इसे हम डाल देंगे बैटर में और अच्छी तरह से आपने इसे मिक्स कर देनी है। और इस तरह से बॉइलिंग वाटर डालने से जो केक होती है वो बिल्कुल मॉइस्ट बनती है। और इस तरह से अगर आपने ट्राई नहीं की है तो ज़रूर डाल के देखिए, इंशाल्लाह आपको ख़ुद डिफरेंस नज़र आएंगी। तो अच्छी तरह से मैंने इसे यहाँ पे विस्क कर लिया है और बैटर हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो एक से दो बार अच्छे से आपने इसे मिक्स कर लेनी है और आपके बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से होगी। ये देखिए, इतनी ही लिक्विड ये रहेंगी। और ये chocolate muffins बनानी इतनी ईजी है कि कोई भी इसे बना सकती है, इवन कि बिगनर्स जो जिन्होंने कभी भी बेकिंग नहीं की अपनी लाइफ में तो वो भी बना सकते हैं बिल्कुल ईजीली। और जब फर्स्ट टाइम मैंने मफ़िन्स बनाए थे, chocolate muffins बनाए थे, तो वो बिल्कुल मुझसे सही नहीं बनी थी। मैंने उसमें बेकिंग सोडा काफ़ी ज़्यादा डाल दिया था, जिस वजह से वो जब बेक हो रही थी तो बहुत ही डेंजरस दिख रही थी, क्योंकि ओवर राइज हो गई थी बेकिंग सोडा की वजह से, क्योंकि वो रिएक्ट करती है विनेगर के साथ, तो इस वजह से और इतनी ज़्यादा वो डेंजरस लुक आई थी कि मैं खुद हैरान थी कि ये क्या हो गया है। फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि अच्छा, मैंने इसमें बेकिंग सोडा मैंने ज़्यादा डाल दी थी। सेकंड टाइम मैंने फिर बनाया और सेकंड टाइम जब मैंने बनाए थे तो वो भी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं बनी थी। और थर्ड टाइम मैंने इस रेसिपी को फॉलो की थी, तो मैंने एक्सपेरिमेंट किए थे अपने दो मफ़िन्स जो मैंने पहले बनाए थे तो वो फेल हो गई थी और ये थर्ड थे और माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह से ये बिल्कुल अच्छी बनी थी। तो इसलिए मैंने सोचा चले मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करती हूँ ताकि आप परफेक्टली आप इसे बना सकें।
और यहाँ पे मैंने कपकेक लाइनर्स लगा दिए थे और तकरीबन इसमें हमने शामिल करने हैं वन फोर्थ कप जितनी बैटर। इससे ज़्यादा आपने फिल नहीं करनी है क्योंकि इनको राइस भी होना है। और पूरी तरह से मैंने इन्हें फिल नहीं किया है, थोड़ी सी स्पेस रह गई है, तो इतनी ही आपने फिल करना है। और अवन को मैंने प्री हीट कर लिया था टेन मिनट्स के लिए वन एटी डिग्रीज़ में ही। इसे मैंने बेक किया था ट्वेंटी मिनट्स के लिए, या फिर जब तक कि आप टूथपिक इंसर्ट करके पहले चेक कर लें, अगर वो बेक हो गई है एटीन या नाइनटीन या ट्वेंटी मिनट्स में तो आप उसे निकाल लें अवन से। तो अगर टूथपिक क्लीन आ रही है तो आप उसे निकाल लें और वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है। इससे ज़्यादा आपने बेक नहीं करनी है। ओवर बेक करने से भी जो आपकी केक है वो ख़राब हो जाती है, आई I mean mean, वो ड्राई सी हो जाती है, वो मॉइस्ट नहीं रहेंगी। तो इस बात का आपने ख्याल रखना है। यहाँ पे मैं बना रही थी बहुत ही मज़े की और रिफ़्रेशिंग सी वाटरमेलन जूस। सिंपली मैंने कट किया था, दो कप वाटरमेलन थे मेरे पास, उसे मैंने कट किया था। सीड्स के साथ ही आपने इसे ब्लेंडर जार में डाल देनी है और साथ में सॉल्ट डाले हैं, ब्लैक सॉल्ट, नॉर्मल सॉल्ट भी डाल दी, थोड़ा पानी डाल दें, फ्रेश मिंट लीव्स डाल दें, सम आइस क्यूब्स, और इसके बाद इस सारी चीज़ों को हमने ब्लेंड कर लेनी है। चीनी चाहे तो आप डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाले थे स्टार्ट में, मैंने वो बाद में डाले थे। और मैंने यहाँ पे सारी चीज़ों को अच्छे से ब्लेंड कर ली थी और यहाँ पे मुझे शुगर कम लग रही थी इसलिए मैंने इसमें चीनी ऐड की थी, क्योंकि मीठी नहीं थी ये और पहले मुझे नहीं पता थी कि इतनी मीठी नहीं है, तो चीनी मैंने थोड़ी सी डाल दी थी। इन सारी चीज़ों को आपने स्ट्रेन कर लेनी इस तरह से और ये पल्प है जो वो आपने अलग कर देना है। इसी के साथ सीड्स भी रिमूव हो जाएंगे। और अगर आपकी मेलन जो है वो मीठी है तो फिर आप उसमें चीनी मत डालें, और अगर आपको ज़रूरत है चीनी डालने की तो आप पाउडर शुगर डालें और फिर अच्छी तरह से मिला लें। तो ये मैंने रिमूव कर दिए थे, देखिए सीड्स पे अलहदा हो गई है और पहले से करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो शुगर डाल के मैंने अच्छी तरह से मिक्स किया था और साथ मैंने थोड़े से और आइस क्यूब्स डाल दी थी। बिल्कुल ये ठंडी ठंडी सी और रिफ़्रेशिंग जूस रेडी हो गई है। आते हैं जी केक की तरफ और केक हमारी बिल्कुल रेडी है, सॉरी मफ़िन्स हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। और एक यहाँ पे बच गई थी तो मैंने इसे रैमकिन में डाल दिया था। तो आप एक कप मैदे से ट्वेल्व टू थर्टीन मफ़िन्स आप बना सकते हैं। और ये chocolate muffins बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनी थी, सुपर सॉफ्ट है, वो मैं आपको चेक करवाती हूँ। तो ज़रूर से बनाएं इस रेसिपी को, बहुत ही अच्छी लगेंगी। हालांकि मैंने प्लान किया था कि मैं इसे ब्रेकफास्ट में सर्व करूँगी नेक्स्ट डे, और जैसे ही मैंने वीडियो शूट करके ख़त्म की और ये बस सारे ख़त्म ही हो गए थे समझे। और इतनी ज़्यादा मेरी फैमिली को पसंद आई थी कि मैं क्या बताऊँ आपको, बहुत ही मज़े की बनी थी और सबने ये कहा कि दोबारा से आपने इसे बनानी है। और ये जब मफ़िन्स बेक हो रही होंगी तो आपके घर जो है वो बेकरी बन चुकी होगी, क्योंकि इतनी अच्छी अरोमा आती है कि बस दिल चाह रहा हो कि जल्दी से बेक हो जाए और हम कब इसे खा लें। तो इस तरह से ही होगी। और बेकरीज़ में जो मिलते हैं वो पता नहीं कब के रहते हैं, वो फ्रेश भी नहीं मिलते हैं बहुत टाइम। तो इस तरह से आप इसे घर पे बनाएं, बहुत ही क्विकली और बहुत ही आसानी के साथ बन जाती है। और फ्रेश केक्स की बात ही अलग होती है। और पैकेट वाले जो मिलते हैं वो मुझे इतने मज़े की नहीं लगती हैं जितनी कि मैं घर पे इसे बनाती हूँ। तो ट्राई आपने भी करनी है, बहुत ही अच्छी लगेंगी।
और अगर आप घर पे हाई टी प्लान कर रहे हैं तो आप उसमें इसे शामिल करें। गेस्ट का तो बहुत ही अच्छे लगेंगे और वो आपकी तारीफ़ करते हुए थकेंगे नहीं बिल्कुल भी। और वाटरमेलन जूस में आप थोड़े से चॉप करके वाटरमेलन्स भी डाल दें, वो भी बहुत ही अच्छी लगती है। और अभी समर्स है तो इंशाअल्लाह मैं बहुत ही तरह की और बहुत ही डिफरेंट सी मैं आपके साथ जूस, शेक्स में शेयर करूँगी। इंशाअल्लाह वो भी आपको अच्छी लगेंगी। तो अगर आप रेसिपीज़ ट्राई करते हैं तो मुझे अपनी फ़ीडबैक भी दे सकते हैं, तो वो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेंगी। तो यहाँ पर करीब से इनकी लुक देखें। तो मैं यहाँ पे वीडियो को एंड करती हूँ। सो आई होप आज की रेसिपीज़ आपको अच्छी लगी होंगी। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दी और वीडियो को भी लाइक कर दी। और अल्लाह पाक आप सबको बहुत खुश रखे। और अगर कोई भी किसी भी डिफ़िकल्ट फेज़ से गुजर रहे हैं तो आई प्रे कि अल्लाह पाक आप सबकी मुश्किलात को दूर करे। Just remember that with every hardship comes ease. तो और इसी वीडियो को मैं यहाँ पर एंड करती हूँ। अब दुआओं में याद रखिए। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़। Thank you.